भारतिय वुमिन्स टीम और बांगलादेश वुमिन्स टीम के बीच खेला गया तीसरा मैच टाई पर खत्म हुआ पहले बांगलादेश की टीम ने 225 रन बनाए तो वही फिर टीम इंडिया ने भी 225 के स्कोर तक ही पहुँच पाई और उसके बाद मैच टाई हो गया मगर मैच खत्म होने के बाद भारतिय कप्तान हर्मन प्रीट कॉर ने एमपाईरिंग पर सवाल उठाते हुए नया विवाद खड़ा कर दिया है इससे पहले इसी मैच में आउट होने के बाद उन्होंने अपना बल्ला गुसे में स्टंप्स पर दे मारा था बंगलादेश के साथ खेले गए तीसरे वंडे मैच के ड्रो होने के बाद हर्मन प्रीट कॉर ने एमपाईरिंग पर सवाल खड़े किये हैं मैच खत्म होने के बाद उन्होंने प्रेस कॉंटरенस में कहा कि मुझे लगता है कि हमें इस मैच से काफी कुछ सीखने को मिला है यहाँ जिस तरह की एमपाईरिंग हुई है उसे देखकर मैं हैरान हूँ जब हम अगली बार यहां आएंगे तो इस तरह की एंपाइरिंग के लिए पहले से ही तैयार रहेंगे मैंने पहले भी कहा था कि यहां बहुत ही खराब एंपाइरिंग होई है मैं कुछ फैसलों को लेकर खुश नहीं हूँ हमारे देश का हाई कमिशन भी यहां पर है बिलकुल भी खुश नहीं थी। उन्होंने गुस्से में बल्ले को स्टंप पर दे मारा, उनका ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है। वहीं अब एमपाइरिंग पर दिया उनका बयान भी चर्चा में आ गया है। बताते चले तीसरे वंडे मैच में पहले 50 ओवर में बांगलादेश ने 225 रन बनाए, जवाब में भारतिये टीम 225 के स्कोर पर ओल आउट हो गई और मैच टाई रहा। नतीजन ये सीरीज 1-1 की बराबरी पर खत्म होई। सीरीज की बात करें तो भारतिय महिला टीम के बांगलादेश दौरे पर पहले T20 सीरीज खेली गई जिसमें भारत ने 2-1 से जीत दर्च की। इसके बाद तीन मैचों की वंडे सीरीज का पहला मैच बांगलादेश ने अपने नाम किया, ये वंडे इतिहास में बांगलादे का ऐसा गुस्से वाला रूप पहले कभी नहीं देखा होगा और खराब एमपारिंग के लिए उनका गुस्सा फूटा, प्रेस कांफरेंस में भी फूटा और उसके बाद भी ये जो वीडियो है वो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और हर्मन प्रीत कार जिस तरीके से आ जल सब्सक्राइब भी कर दीजिये साथ ही बेल आइकन जलूर ट्रेस कर दीजिये क्योंकि खेल जगत से जुड़ी हर ख़बर आपको सबसे पहले न्यूज नेशन स्पोर्ट्स पर ही देखने को मिलती है बहुत बहुत शुक्रिया